मूवीज़ तो आप सभी देखते होंगे, जिसमें कम से कम आप डेढ़ घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा आप चार घंटे लगाते हो। कई बार कई बार हमारे पास इतना टाइम भी नहीं होता, लेकिन स्टिल हमें रिलैक्स करना होता है, तो ऐसे में काम आती है रील्स। नहीं, मैं बात कर रहा हूँ शॉर्ट फिल्म्स की, और अगर ये horror हो तो और बढ़िया। तो ऐसे में आज हम आपके लिए कुछ horror short films लाए हैं और ये सब यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। प्लस इनकी कोई रैंकिंग नहीं है, मैं इनके नाम रैंडमली आपको बताऊंगा क्योंकि ये सभी शॉर्ट फिल्म्स इस लिस्ट में बढ़िया ही हैं। तो सबसे पहले है हमारे पास the blue door. तो बेसिकली ये स्टोरी एक औरत की है जो कि एक हॉन्टेड से हाउस में जाती है, एक ओल्ड लेडी की केयर टेकर बन के, लेकिन वहाँ उसे एक ब्लू डोर दिखता है। अब इसी के बाद से इसके साथ अजीबोगरीब घटनाएं होने लगती हैं। और जानने के लिए आप ये मूवी यूट्यूब पे देख सकते हो, ज़्यादा नहीं बस नौ मिनट लगेंगे आपको इसे पूरा ख़त्म करने में। तो अगली शॉर्ट फिल्म है Kissed. तो ये स्टोरी एक साइकोपैथ की है और ये काफ़ी क्रीपी भी है, जिसमें ये साइकोपैथ एक लड़की की डेड बॉडी को किस करता है। अब ये देखना वाकई बहुत क्रीपी होता है। अब आगे क्या होता है ये जानने के लिए आपको ये शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पे देखनी पड़ेगी। अगली शॉर्ट फिल्म है नोज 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 आईज, हाँ यही नाम है। तो ये एक कोरियन horror थ्रिलर है और इसका प्लॉट भी काफ़ी अजीब है, जो कि बताने लायक नहीं, वरना ये स्पॉइलर होगा। लेकिन तब भी हमें इसमें एक फैमिली की स्टोरी दिखाई जाती है, जिसमें जो डॉटर होती है वो एक बहुत भयानक सपना देखती है। अब क्या है वो ये जानने के लिए आपको ये शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पे देखनी पड़ेगी। तो नेक्स्ट शॉर्ट फिल्म है Shadowed. तो बेसिकली ये शॉर्ट फिल्म कुछ ज़्यादा ही शॉर्ट है क्योंकि ये बस तीन मिनट की है। तो इस तीन मिनट में भी मैं अगर आपको प्लॉट बताऊं तो कैसे चलेगा, इसलिए बेहतर यही है कि आप इसे खुद यूट्यूब पर देख लो। तो नेक्स्ट शॉर्ट फिल्म है lights out who's there. तो ये शॉर्ट फिल्म तीन मिनट से भी छोटी है, जिसमें हमें एक औरत की स्टोरी को दिखाया जाता है जो कि अकेले रहती है, लेकिन वो जब भी लाइट्स ऑफ करती है तो उसे शेडोज आके डराने लगती है। अब और देखने के लिए आपको ये शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पे देखनी पड़ेगी। तो नेक्स्ट शॉर्ट फिल्म है हमारे पास मैनिकिन। तो इस शॉर्ट फिल्म में हमें एक मैनिकिन दिखाया जाता है जो कि ऐसे ही कचरे में पड़ा होता है। अब इसे एक आदमी उठा लेता है ताकि वो इसे बेच के पैसे कमा सके, लेकिन धीरे धीरे ये मैनिकिन इसे डराना शुरू कर देता है। अब आगे जानने के लिए आपको ये शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पे देखनी पड़ेगी। तो अगली शॉर्ट फिल्म है Toe. तो ये एक एनिमेटेड horror शॉर्ट फिल्म है और ये काफी क्रीपी है, इतनी क्रीपी कि आपको बेहद डरा दे। तो ये स्टोरी एक लड़के की है जिसको एक Toe मिलता है और ये Toe मिलने के बाद इसके साथ क्या क्या होता है ये जानने के लिए आपको ये शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पे देखनी पड़ेगी। तो नेक्स्ट शॉर्ट फिल्म है two A M the smiling man. तो ये शॉर्ट फिल्म एक टीनेजर की है जो कि रात को एक वेल ड्रेस्ड क्रीपी मैन को देखता है, वो भी एकदम सुनसान सड़क पे, जो कि काफी वियर्ड तरीके से चल रहा होता है। अब आगे क्या होता है ये जानने के लिए आपको पता ही है कि आपको क्या करना है। तो नेक्स्ट शॉर्ट फिल्म है the doll maker. Okay, तो ये स्टोरी एक मदर की है जो कि अभी अपने यंग बेटे की मौत के सदमे से बाहर नहीं आई है। अब ऐसे में ये डॉल मेकर को हायर करती है जो कि डॉल्स के अंदर जान डाल सकता है, मतलब वही आत्माओं को। लेकिन चीज़ें वैसी नहीं होती जैसी इस औरत ने सोची होती है। अब आगे क्या होता है ये जानने के लिए आपको यूट्यूब पे ही ये मूवी देखनी पड़ेगी, जिसमें आपको बस अपने नौ मिनट इन्वेस्ट करने होंगे। तो ये थी कुछ शॉर्ट फिल्म्स जो आप अपने टाइम पास के लिए देख सकते हो। ऑल्सो ये तुम्हें डराने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। तो अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको ऐसी ही और वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।